भगवान श्री राम कहते हैं कि मेरे से मेरा नाम बड़ा है। आपने भी सुना होगा, लोग कहते हैं कि राम से राम का नाम बड़ा है। वो राम से राम का नाम बड़ा कैसा है, मैं उसी के ऊपर अभी चर्चा करने वाला हूँ। जब स्वयं राम जी कहते हैं कि मैं, मेरे को मेरे को नहीं, मेरे नाम को आप भजो, वही बड़ा है। ऐसा क्यों है? देखिए, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब श्री रामचंद्र जी का जन्म अयोध्या में नहीं हुआ था, उससे पहले भी श्री राम का जो उच्चारण किया जाता था, उनका नाम लिया जाता था। वाल्मीकि जी ने राम जन्म से पहले ही ramayan की रचना कर दी थी। वाल्मीकि के बारे में आपको पता है, वाल्मीकि जी क्या थे? डाकू थे और वो ऐसे ही वो आते जाते लोगों को लूटते थे। नारद जी आए, नारद जी से बात हुई तो नारद जी ने कहा कि क्या आप ये जो काम कर रहे हो ये अच्छा है? उन्होंने कहा कि अच्छा हूँ और मैं इस काम को करूँगा। तो कहा कहा कि आप घर पे जाओ और अपने परिवार वालों से जाके पूछो कि मैं जो लोगों को लूट के मार के जो मैं आप लोगों के लिए जो खाना मैं लेके आ रहा हूँ, जो धन मैं लेके आ रहा हूँ, क्या आप भी इस पाप के भागी बनेंगे? तो ये बात सुनी और जो वाल्मीकि जी थे घर पे गए। तो जैसे ये बात रखी तो घर वालों ने मना कर दिया कि नहीं, हम भागी नहीं बनेंगे, ये आपकी जिम्मेवारी है। तो वापस आए। वापस आने के बाद वाल्मीकि जी ने कहा कि घर वालों ने मना कर दिया और जो भी ये पाप है, उन्होंने कहा कि आपका पाप है, हमारा हमारा इसे कोई लेना देना नहीं है। तो फिर वाल्मीकि जी को नारद जी ने कहा कि आप जो कर्म करते हैं उनका फल आपको ही भुगतना पड़ेगा, तो आप इस राम शब्द का उच्चारण कीजिए। तो उन्होंने कहा कि राम शब्द को आप बोलिए। तो ये जो शब्द उन्होंने दिया ये राम जन्म से पूर्व की कथा है। तो उस समय भी राम थे और राम शब्द का उच्चारण करके ही उनको वो दिव्य ज्ञान प्राप्त हो गया था और जिससे उन्होंने पहले ही जो ramayan है, ramayan की रचना उन्होंने कर दी थी। तो अब हम बात करेंगे इसमें ऐसी क्या अद्भुत ताकत है राम शब्द के अंदर। तो देखिए, जब हम हमारे शरीर को देखते हैं, हमारे शरीर के अंदर अगर आप योग की दृष्टि से बात करते हैं तो शरीर में सात चक्कर होते हैं। जो आपका सबसे नीचे मूलाधार चक्कर होता है, फिर स्वाधिष्ठान चक्कर आता है, फिर आपका मणिपुर चक्कर जो नाभि में है, फिर अनाहत चक्कर आता है और यहाँ गले में आपका विशुद्धि चक्कर, आज्ञा चक्कर और सहस्त्रार चक्कर, ये सात चक्कर होते हैं। जब आप राम शब्द बोलते हैं तो राम शब्द के उच्चारण से हमारे सभी चक्रों की यात्रा हो जाती है। एनर्जी जो है वो नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई आपके सहस्त्रार चक्कर में पहुंचती है और ऐसा जब एनर्जी सहस्त्रार चक्कर में पहुंचती है तो आपको जन्मों जन्मों तक का, यानी कि आपको आगे तक का, भविष्य तक का ज्ञान हो जाता है। तो इस इसी जो राम जो शब्द है, राम शब्द के उच्चारण के माध्यम से जो जिसको कुंडलिनी जागरण हम बोल देते हैं, जिसको दिव्य शक्तियां प्राप्त करना कहते हैं, वो वाल्मीकि जी को प्राप्त हुई। अब आपके मन में ऐसा विचार चल रहा होगा, क्या ऐसा होता है? तो उसके प्रैक्टिकल आप कर लीजिए। आप मेरी बातों पे भी विश्वास ना कीजिए, आप अपनी कमर गर्दन को सीधा कीजिए और सिर्फ राम शब्द को बोलिए। और राम के बोलने से जो वाइब्रेशन आपके अंदर हो रही है, आप देखेंगे कि नाभि से नीचे से भी कुछ आपके अंदर से उठ रहा है और उठ के ऊपर आ रहा है, उठ रहा है और ऊपर आ रहा है। सिर्फ आप उसको, उसको जो शब्दों के उच्चारण से जो वाइब्रेशन आपके अंदर होती है, जो सेंसेशन होती है, उसको आपको फील करना है। करके देखिए मेरे साथ में। श्वास भरें, राम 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 राम। तो ये इस प्रकार से राम शब्द का उच्चारण करने से जो हमारी एनर्जी जो है, जो मूलाधार जो चक्र है वहाँ पर सोई हुई है, जो कुंडलिनी शक्ति जिसको कहते हैं, वो उसका उधार रूपण होता है। जो कुंडलिनी शक्ति हमारी मूलाधार चक्र में सोई हुई है उसका उधर गमन होता है, वो ऊपर की तरफ उठ के चली आती है। तो इसीलिए कहा गया कि राम से राम का जो नाम है वो बड़ा है, जिसे हमें ज्ञान हो जाता है कि वास्तव में हम क्या हैं, हम क्यों आए, हमें क्या करना चाहिए, हम पहले क्या थे, भविष्य में क्या होने वाला है। तो वो सब शक्तियाँ जो है हमारे शरीर में जो सुप्त हैं, तो उनका ज्ञान हमें राम शब्द का उच्चारण से हमें मिलता है। ये इसका साइंटिफिक रीज़न है। इसीलिए है कि हमारे जो पूर्वज हैं उन्होंने जो राम शब्द को हमारे संस्कार में डाल दिया कि जब भी हम मिलते हैं तो आप राम राम कहिए। राम राम बोलने से यानी कि अनायास ही आज बहुत सारे जो आज के जो मॉडर्न जो बच्चे हैं वो नमस्ते पे आ गए हैं या और गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून पे आते हैं। आप सभी से मेरा निवेदन है कि आप उनको ये जो शब्द है, इस शब्द की आप कोई महत्ता को समझाएं, कुछ दिन आप उनसे उच्चारण करवाएं, फिर देखिए उनके अंदर चेंजेस आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये जो राम शब्द है हमारे पूर्वजों ने हमारे संस्कार में डाल दिया था, और डालने के पीछे लॉजिक यही था कि जब हम मिलते हैं, मिलना जुलना दिन भर रहता है, मिलने जब भी हम मिलेंगे तो राम शब्द बोलेंगे, राम शब्द बोलेंगे तो जो एनर्जी जो सोई हुई है वो ऊपर की तरफ आपकी उठेगी। तो यही कारण था कि इसको हमारे हमारे पूर्वजों ने इस, इस शब्द को हमारे संस्कार में डाल दिया। लेकिन आज ये चीज़ें विलुप्त होती जा रही हैं। लेकिन एक बार पुनः राम जो युग है वो एक तरह से आ गया है। आज 22 जनवरी है तो हर जगह अयोध्या में और हमारे हर प्रदेश में, हर गांव में, हर कस्बे में यानी कि राम शब्द की दोबारा से धूम है। लेकिन उसका लॉजिक भी हमें पता होना चाहिए। राम जी जो अयोध्या में पुनः जिनका प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, वो जो राम है उन्होंने भी स्वयं कहा कि मेरे से मेरा नाम बड़ा है, आप मेरे नाम का उच्चारण कीजिए, नाम के उच्चारण से ही आपका उद्धार होने वाला है। तो वो उद्धार ऐसे ही होगा कि हमारी सोई हुई जो सुप्त शक्तियाँ हैं वो आपकी जागृत हो उठेंगी, हमें सही गलत का ज्ञान हो जाएगा। तो वास्तव में अगर आप भी चाहते हैं कि हमारे देश में राम राज्य स्थापित हो तो आप राम शब्द का उच्चारण कीजिए। जब भी हम मिलें, जब भी आप राम राम कहें, सुबह उठ के आप राम शब्द का आप उच्चारण कीजिए। ऐसा करने से आप स्वयं ही अपने आप के अंदर चेंजेस देखेंगे।
तो धन्यवाद आप सभी का। मैं हूं doctor Sunil Bhardwaj, assistant professor in yoga. अगर जानकारी अच्छी लग रही है तो इसको शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।